हमें अभी तक डेली करिंट न्यूज में चर्चा की न्यूज है आस्टेलिया के पच्चमी टड़ पर खोजा गया एक सो असी किलो मेटर लंबा समुन्दरी गास दुनिया का सबसे बड़ा पौधा दुनिया का सबसे बड़ा पौधा हाली में आस्टिलिया के पच्मी टट पर खोजा गया है एक समुन्दरी गास जिसकी लंबाई 180 किलो मीटर है फिलंडर्स यूनिवस्टी और दा यूनिवस्टी और वेस्टर्न आस्टिलिया के सोधकरताओं के एक समुद्वारा सार्क वे में रीवन वीड या पार्सी डौनिया अस्टिलिया की खोज की गई है इन सोधकरताओं ने यह भी पाया है कि पौधा 4500 साल पराना है बांज है अन्य समान पौधों की तुलना में गुन्सुत्रों की संक्यद्गनी है यह उतले सार्क खाड़ी के अस्तिर वातवरन से बचने में काम्याब रहा है समुद्री गास का अस्तित ग्याद था कि यह एक अकेला पौधा नहीं था क्योंकि समुद्री गास परियावरन में एक मैत्मुन भूमी का निवाती है और अगर इसमें से कुछ कठोर हैं तो कुछ जलवाई परिवतन से खत्रे में पड़ी दुनिया के सभी के लिए अच्छी खबर है भायत में समुद्री गास के अई टटिय छेत्रों विसेश रूप से मननार की खाड़ी पाक जल डमरू मद्द्ये में पाई जाती है विविन प्रकार के छोटे जीवो का घर होने के अलाबा सिग्रास तलचट को फसाता है और पानी को मेला होने से रोकता है वातरवन से कारवन को अफसोशित करता है और तर्टिय चरण को रोकता है तो इस न्यूज से आपकी प्रिक्षा के लिए क्या प्रिसन बनेगा कि दुनिया का सबसे बड़ा समूंद्री घहास किस देश में खोजी गई है तो इसका उत्तर होगा आश्टेलिया में खोजी गई है अगर पूचे कितनी इसकी लंबाई है तो इसका उत्तर होगा 180 किलो के दोरा खो जा गया है और पूछा जाए कि इस पौदे की उम्र कितनी बताई है तो इसका उत्तर होगा 4500 साल पुराना इसे बताया है यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट में हमें बताएं वीडियो आपको कैसी लगी और आप हमारे क के लिए सभी का धन्यवाद और मिलते हैं आगे अन्य न्यूज के साथ